स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का मेरे इजी English Class में। आज यह वीडियो लेकर आया हूं जो प्रेजेंट indefinite tense के सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। ये इससे पहले मैं फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ा चुका हूं। अगर उस वीडियो को आप लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ा तो पहले उस वीडियो को पढ़ लीजिए, उसके बाद में इस वीडियो को पढ़ना शुरू करिए ताकि पूरे टेंस की जानकारी तरतीब से अच्छी तरीके से मिल सके। देखिए सबसे पहले स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि स्ट्रक्चर कैसे बना हुआ है, कैसे बनाना है। देखिए सबसे पहले सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस उसे कहते हैं जिस सेंटेंस, जिस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में नहीं दिया जा सकता है उसे सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। और जिस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में दिया जा सकता है उसे फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। और फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव की शुरुआत डू या डज से होती है, फिर उसके बाद में सब्जेक्ट रखा जाता है, नॉट होता है तो नॉट लगा दिया जाता है, उसके बाद वर्ब की first form plus other word रख दिया जाता है। और जो सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं उनकी शुरुआत क्वेश्चन वर्ड से होती है, यानी डब्ल्यू एच टाइप जिसको कहते हैं। सबसे पहले डब्ल्यू एच टाइप या यूँ कह लीजिए क्वेश्चन वर्ड, उसके बाद में डू या डज, उसके सब्जेक्ट प्लस not होगा तो नॉट लगा दिया जाएगा, प्लस वर्ब की first form plus other word. देखिए जिस तरीके से यहाँ लिखा हुआ है तुम्हारा भाई इस समय कहाँ रहता है। देखिए जब सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं तो उसमें सबसे पहले हम क्वेश्चन वर्ड को रखते हैं। क्वेश्चन वर्ड हमारा इसमें कहाँ, अब कहाँ के लिए वेयर लिखा गया है, उसके बाद में डू या डज में से कोई एक आएगा तो यहाँ पर डज लिखा जाएगा, क्योंकि ये हमारा plural number singular number subject है इसलिए डज का प्रयोग किया गया है। तो वेयर डज your brother, अब देखिए your brother ये पूरा सब्जेक्ट यहाँ तक माना जाएगा, नहीं यहाँ से लेकर के यहाँ तक your brother तक। उसके बाद में लिखा लिव एट this time, तुम्हारा भाई इस समय कहाँ रहता है। फिर उसके बाद में नंबर दो पर देखते हैं तुम इस समय क्या करते हो, what do you do at this time. देखिए यहाँ पर भी सबसे पहले हमारा जो ये सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस है इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारा प्रश्नवाचक शब्द हमारा क्या है, यानी क्वेश्चन वर्ड हमारा क्या है। तो ये क्या जो शब्द नज़र आ रहा है यही हमारा प्रश्नवाचक शब्द है। देखिए जब ये प्रश्नवाचक शब्द है तो इसको हम पहले लिखेंगे क्योंकि इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। और फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो होता है उसमें हम ये क्या का अनुवाद नहीं करते हैं, लेकिन वो क्या वाक्य के शुरू में आता है। और अब देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले क्या का ट्रांसलेट करेंगे तो व्हाट लिखेंगे, उसके बाद में डू लगाएंगे, फिर सब्जेक्ट हम यू रखेंगे, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म do, फिर उसके बाद एट this time. देखिए यहाँ पर do do दो बार लिखा हुआ है, एक हमारा डू है हेल्पिंग वर्ब है और दूसरा जो डू ये लिखा हुआ है यू के बाद में ये हमारा मेन वर्ब है, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो इस तरीके से हम इसको कह सकते हैं तुम इस समय क्या करते हो, what do you do at this time, तुम क्यों पढ़ते हो।
वाई, देखिए अब ये प्रश्नवाचक शब्द है वाई, तो सबसे पहले क्यों का ट्रांसलेट हमने किया वाई, फिर सबसे उसके बाद में रख दिया हेल्पिंग वर्ब do, फिर you read, तुम क्यों पढ़ते हो, what do you read. Read की जगह पर स्टडी भी लगा सकते हो, क्योंकि जब सिलेबस की किताबें जब पढ़ी जाती हैं, बुक्स जो स्टडी करते हैं उनको हम स्टडी ही कहते हैं, और रीड जो आमतौर पर कोई चीज़ पढ़ी जाती है उसके लिए हम रीड के लिखते हैं। देखिए तुम क्यों नहीं पढ़ते हो, why do you not read या स्टडी, ठीक है। उसके बाद तुम्हारी गाय इस समय घास क्यों नहीं खाती है, why does your cow not eat grass at this time. देखिए तुम्हारी गाय अब इस समय घास क्यों नहीं खाती है, इसमें हम सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द लिखेंगे, यानी क्वेश्चन वर्ड को लिखेंगे वाई, उसके बाद में डू या डज, यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट इसलिए डज का प्रयोग किया जाएगा, क्योंकि your cow यह सिंगुलर सब्जेक्ट माना जाएगा, यह पूरा your cow यह पूरा सब्जेक्ट होगा यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक। उसके बाद नॉट लगाइए, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उधर अदर वर्ड रख दीजिए। तुम्हारी गाय इस समय घास क्यों नहीं खाती है, why does your cow not eat grass at this time. At this time नहीं इस वक्त या इस समय। तुम स्कूल कब जाते हो, तो व्हेन, सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड कब, व्हेन, उसके बाद में do you go to school, तुम स्कूल कब जाते हो। फिर उसके बाद में तुम दिल्ली में क्या करते हो, देखिए इसमें प्रश्नवाचक शब्द हमारा है व्हाट, सबसे पहले लिखा गया है, उसके बाद में डू लिखा गया है, क्योंकि ये हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है, और अगर इसकी जगह पर हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट होता तब यहाँ पर डज लिखा जाता, ठीक है। तो what do you do in Delhi, अब फिर हमने बताया, देखिए यहाँ पर बता, बता रहा हूँ कि ये डू हमारा जो यू के पहले डू लिखा हुआ है ये हेल्पिंग वर्ब है, और यू के बाद जो डू लिखा हुआ है ये मेन वर्ब है, ठीक है। तुम दिल्ली में क्या करते हो, what do you do in Delhi. फिर अगला नंबर देखिए, तुम अपना पाठ क्यों नहीं याद करते हो, what do you, what do you not learn your lesson. देखिए what do you not learn your lesson, तुम अपना पाठ क्यों नहीं याद करते हो। देखिए फ्रेंड्स, जब सब्जेक्ट you होता है तो उसके साथ अपना के लिए योर लिखा जाता है, ठीक है। और अगर यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा ही होता तो उसके साथ अपना के लिए हिज लिखा जाता। सब्जेक्ट हमारा अगर आई होता तो आई के साथ अपना के लिए माई लिखा जाता, और सब्जेक्ट अगर हमारा शी होता तो उसके साथ फिर अपना के लिए हर लिखा जाता। और यही इसी तरीके से देखिए, अब हमारा सब्जेक्ट हमारा ये प्लूरल नंबर का होने के कारण सब्जेक्ट के पहले डू लिखा गया है, उसके बाद में ये नॉट भी दिया गया है तो इसलिए सब्जेक्ट के बाद नॉट लिखा गया है, जैसा कि मैंने स्ट्रक्चर में पहले ही बताया था। और उसके बाद में वर्ब की first form plus your lesson in अपना पाठ। तो मैच क्यों नहीं खेलते हो, Why do you play cricket. देखिए सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर अदर वर्ड या ऑब्जेक्ट कह लो, ठीक है। फिर उसके बाद में देखिए यहाँ पर तुम मैच क्यों नहीं खेलते हो, why do you not play cricket, तुम मैच क्यों नहीं खेलते हो। देखिए सबसे पहले सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस में सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड ही रखा जाएगा, फिर उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर अदर वर्ड, ठीक है। उसके बाद में लिखा गया है कि मोहन प्रतिदिन कहाँ जाता है, where does Mohan go every day. तो मोहन प्रतिदिन कहाँ जाता है, वेयर कहाँ के लिए वेयर लिखेंगे, उसके बाद में डज लिखा जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए डू नहीं लिखा गया है, यहाँ पर डज लगा है क्योंकि यहाँ पर मोहन हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है। सिंगुलर सब्जेक्ट होने के कारण डज का प्रयोग किया गया है। जिस तरीके से ऊपर प्लूरल सब्जेक्ट होने के कारण डू का प्रयोग किया गया है, यहाँ भी किया गया, यहाँ भी किया गया, सेम उसी तरीके से सिंगुलर सब्जेक्ट होने के कारण डस का प्रयोग किया गया है। Where does Mohan go every day, Mohan पर मोहन प्रतिदिन कहाँ जाता है। अब आगे देखिए तेरह नंबर पर, मोहन का भाई प्रतिदिन स्कूल क्यों नहीं जाता है, why does Mohan's brother not go to school every day. देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लिखा गया है क्योंकि सेकंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, उसके बाद में डस लिखा गया है। देखिए मोहन्स ब्रदर ये सिंगुलर सब्जेक्ट है और मोहन्स ब्रदर ये पूरा सब्जेक्ट माना जाएगा, ठीक है। केवल मोहन को सब्जेक्ट नहीं मानना है, ना केवल ब्रदर को सब्जेक्ट मानना है, बल्कि दोनों मिला करके सब्जेक्ट पूरा माना जाएगा। नहीं मोहन्स ब्रदर, तो why does Mohan's brother not go to school every day. Friends इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं और अगर समझ में आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.